कि हाई फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके facebook पर facebook पेज पर कोई भी आपको message करेगा facebook page को message करेगा आपके तो उसे automatic reply message कैसे चले जाएगा automatic reply मिल जाएगा कि हमें हमारे page को kontakt करने के लिए धन्यवाद हम थोड़े ही उस समय बाद आपको contact करेंगे, हमें reply करने के लिए धन्यवाद, ऐसा एक message, automatic reply चले जाएगा, instant reply कैसे send करते हैं, इसी भी वेक्ति ने आपके facebook page पर message भेजा, कि कोई भी message भेजा, तो उसे तुरंत एक reply चले जाएगा, कि हमें contact करने के लिए धन्यवाद, हमारे page को contact करने के लिए धन्यवाद, हम थोड़े ही समय में आपके message को reply देंगे, या फिर जो आप message में reply देना चाहते है, customize reply आप दे सकते, तो उसे कैसे settings क्या है, उस facebook page पर automatic reply चले जाएगा, किसी को भी, तो उसकी settings में आपको बताने वाला हूँ, आज, आईए देखते, यह देखिए, facebook page है है हमारा, इस पर कोई भी व्यक्ति message करेगा हमें, तो उसे automatic reply चले जाएगा, तो उसकी settings में बता रहा हूँ, आपको आपके facebook account में login करना है, sign in करने के बाद आपको जिस page से पर instant reply आने चाहिए, जाने चाहिए, लोगों को, उस page पर जाना है आपको, जो आपका page होगा, यह मेरा page है, इसमें देखिए, यहाँ पर settings नज़र आ रहा है, settings का option नज़र आ रहा है, यहाँ पर उस पर आपको क्लिक करना है, settings में क्लिक करते ही, यह देखिए, general आ गया, general के नीचे messaging दिखा हुआ है, मेसेजिंग पर आपको क्लिक करना है, messaging पर हमने क्लिक किया, और यह देखिए, messaging settings का यह पूरा page आ गया, तो इसमें, यहाँ पर देखिए, नीचे, send instant replies to anyone who message your page, इसका option नदर आ रहा है, तो यह no होगा, तो इसे as कर दिज़े, आप, as पर क्लिक किया, हमने as कर दिया, इस option को, तो यह देखिए, ऐसा message, कोई भी अभी message करेगा आपको, तो उसे automatic reply चले जाएगा, इस तरह का, thank you for messaging us, we try to be as responsive as possible, we will get back to you soon, तो इस तरह का message चले जाएगा, या आपको यह message नहीं रखना है, कोई, आपके हिसाब से जो text रखना है, इस message का, automatic reply जाने वाला है, किसी भी बैक्ती को, जो message करेगा आपके page को, तो उसे यहाँ से change भी कर सकते है, यह change का button दिख रहा है, दिखे, option, यहाँ पर क्लिक किया, हमने change, और यहाँ पर देखिए, यह, your instant reply, और यह देखिए, thank you for messaging us, यह, देखिए, line है पूरी, इसे आप, अपने हिसाब से, कुछ भी, change कर सकते है, thank you for messaging us, we will contact you, as soon as possible, या आपको वो message, instant reply का, जो text था, वो पसल नहीं आया होगा, तो आपके हिसाब से, जो आपको रखना है, वो यहाँ से, आप रख सकते हो, save पर क्लिक करना है, यह, देखिए, save पर क्लिक किया, तो यह, देखिए, message, जो instant reply जाने वाला था, वो change हो गया, thank you for messaging us, we will contact you as soon as possible, तो इस तरह से, किसी भी page को आपके, कोई वेक्ती message भेज़ेगा, तो automatic reply, auto reply चले जाएगा, इस तरह से, तो instant reply इस तरह से चले जाएगा, तो यह था उसका एक छोटा सा tutorial, फेज़बुक पेज़ पर कोई message send करेगा, तो instant reply कैसे जाएगा, इसका एक पूटोरियल थाए, यह, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो, वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर हमारे चैनल को subscribe कीजे, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद,